नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करूँगा कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी के बारे में, कुछ मतलब दो ही कंपनी के बारे में डिस्कशन करूँगा और ये दोनों कंपनी फ्यूचर के लिए एक मल्टीबैगर रिटर्न देने का कैपेबिलिटी रखते हैं और दोनों कंपनी ही स्मॉल कैप है। तो इसके हिसाब से देखा जाए तो दोनों कंपनी आज अच्छा खासा डिस्काउंट में मिल रहा है और साथ ही साथ ही साथ इस दोनों कंपनी जिस सेक्टर से बिलोंग करते हैं वो सेक्टर अभी स्लो डाउन में है और फ्यूचर में वो सेक्टर पूरा के पूरा बहुत तेज़ी से ग्रोथ हो सकते हैं। तो मैं इतने सारे चीज़ मैं आपके साथ आ, सारे डिस्कशन करूँगा कंपनी के डिटेल्स के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए क्योंकि इसके साथ साथ टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स क्या बन रहा है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा कंटिन्यूसली वीडियो और अपडेट पाने के लिए। तो आज का जो टॉपिक है वो टोटली केमिकल सेक्टर के ऊपर है। तो केमिकल कंपनीज के दोनों कंपनी ही केमिकल सेक्टर से बिलोंग करते हैं और दोनों कंपनी के बारे में आज डिस्कशन करूँगा। देखिए फर्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है ROSSARI BIOTECH. देखिए ROSSARI BIOTECH इस कंपनी भी केमिकल सेक्टर से बिलोंग करते हैं और रही बात इस कंपनी का बिजनेस मॉडल्स का, वो जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कंपनी का बिजनेस ना जानकर किसी भी कंपनी के ऊपर निवेश कर रहे हैं तो वो कंपनी आपको मतलब बुरी तरीके से लॉस करवा सकते हैं। तो सबसे पहले कंपनी के बिजनेस मॉडल्स के बारे में समझूँ तो आप देखेंगे तो company home personal care and जो परफॉर्मेंस है, परफॉर्मेंस जो केमिकल्स है उसके ऊपर कंपनी काम करते हैं। तो इसका मतलब company home care, personal care and जो सॉरी होम केयर, पर्सनल और परफॉर्मेंस केयर, इस तरीके से प्रोडक्ट्स के ऊपर कंपनी काम करते हैं। इंडस्ट्रियल केमिकल्स के ऊपर भी कंपनी काम करते हैं। जैसे आप देखेंगे तो develop of novel product of Indian railway, तो इंडियन रेलवे के साथ भी जुड़कर कंपनी काम कर रहा है। ये बात भी आपको सोचने वाला बात है। उसके साथ एनिमल हेल्थ एंड न्यूट्रिशन, इसके ऊपर भी कंपनी काम कर रहा है। तो एनिमल हेल्थ एंड न्यूट्रिशन बहुत इंपॉर्टेंस है क्योंकि देखिए आज के दिन में ज़्यादा से ज़्यादा एनिमल्स के ऊपर भी फोकस हो रखा जा रहा है। गवर्नमेंट के तरफ से भी एनिमल्स के ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट किया जा रहा है। साथ ही साथ घर में बहुत सारे पेट्स भी यूज़ किया जाता है, मतलब पेट्स भी देखा जाए तो बहुत सारे लोग पालते हैं। तो उस बेसिस में एनिमल्स का जो पोर्ट मतलब न्यूट्रिशन है, जो हेल्थ है, उस सिस्टम को मेंटेन करने के लिए जो केमिकल्स की ज़रूरत होते हैं वो भी इसी कंपनी बनाते हैं। साथ ही साथ कंपनी की देखिए एक्चुअली कंपनी इस बेसिस में एक तेज़ी से ग्रोथ करने वाला कंपनी बन सकते हैं क्योंकि कंपनी का हर प्रोडक्ट डिमांडेबल है। कंपनी का खासियत क्या है आप देखेंगे 45 कंपनी का मतलब ईयर कंपनी कंप्लीट कर चुके हैं खुद का बिजनेस को। साथ ही साथ एट मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्रीज है और साथ ही साथ कंपनी का टोटल मैट्रिक टन कितना कैपेसिटी आप देख सकते हैं three lakhs fifty four thousand one hundred metric ton और मतलब पर एनम में इतना मैट्रिक टन कंपनी कैपेसिटी करते हैं। चार आर एन डी सेंटर्स भी है, थर्टी फोर परसेंट का सी ए जी आर के परसेंट के हिसाब से रेवेन्यूज भी है, अच्छा खासा रेवेन्यू देखने को मिला। और पैट जो मार्जिन है, पैट सी ए जी आर परसेंटेज मतलब प्रॉफिट अर्निंग टैक्सेस, तो वो कितना है ट्वेंटी फोर परसेंट के आसपास है। वो सारे पैरामीटर्स कंपनी के फ्लेवर में है, तो मेरे हिसाब से इस कंपनी के ऊपर फोकस रखना चाहिए। देखिए कंपनी का स्टार्टिंग कब हुआ 2003 में और कंपनी तब से लेकर काम कर रहा है। साथ ही साथ कंपनी देखिए स्पेशलिटी केमिकल्स के ऊपर काम करते हैं। देखिए जो जो कंपनी स्पेशलिटी केमिकल्स के ऊपर काम कर रहा है वो कंपनीज के ऊपर अभी फिलहाल के लिए बहुत ज़्यादा प्रेशर है, क्योंकि स्पेशलिटी केमिकल्स के ऊपर क्या बनते हैं, एडहेसिव बनते हैं, कॉस्मेटिक्स बनते हैं, प्लास्टिक बनते हैं, तो फैब्रिक्स बनते हैं, तो इस तरीके से अलग-अलग प्रोडक्ट बनते हैं स्पेशलिटी केमिकल के माध्यम से, जिसका डिमांड मार्केट में कम हुआ है और ग्लोबली मार्केट में भी इसका कम हुआ है डिमांड। उसके साथ साथ इसका रॉ मटेरियल जो कॉस्ट है वो बढ़ चुके हैं और इसके इसी के चलते हैं जित इस स्पेशलिटी केमिकल्स के ऊपर बनाए जाने वाले जितने सारे कंपनीज है उसके ऊपर प्रेशर अभी भी है। तो इस कंपनी के देखिए होम पर्सनल केयर एंड मैं तो पहले आपको बोल चुका हूँ टेक्सटाइल स्पेशलिटी केमिकल्स और एनिमल्स एंड हेल्थ केयर के सिस्टम के ऊपर। तो कंपनीज की जो परफॉर्मेंस है वो तो मैं आपको दिखा चुका, मतलब कंपनी का बिजनेस मॉडल तो आपको समझा चुका हूँ। अभी परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ, देखिए कंपनी 4600 करोड़ के आसपास मार्केट कैप है, पी रेशियो 43 है और R O C R O E average level के आसपास है। अभी 43 पी रेशियो कंपनी हाई में है कि लो में है, चलो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले आर पी रेशियो के बारे में बात करूँ पाँच साल में, तो पी रेशियो अभी कितना चल रहा है, पी रेशियो चल रहा है अभी 43 के आसपास और एवरेज पी रेशियो कितना है 53। इसका मतलब कंपनी अंडर वैल्यूड है। कंपनी अंडर वैल्यूड के हिसाब से देखा जाना चाहिए, क्योंकि कंपनी के जो आ, मतलब ओवर वैल्यूड नहीं है। कंपनी का मीडियम पी रेशियो तो ठीक है, कंपनी का खुद का पी रेशियो अभी जितना चल रहा है। अभी तीन साल के बारे में बात करूँ तो तीन साल में तीन साल में भी सेम टू सेम ठीक ठाक ही है, कम है। एक साल के बारे में बात करूँ तो एक साल में फोर्टी थ्री है। इसका मतलब जितना पी रेशियो करंट है उतना ही पी रेशियो एक साल में भी देखने को मिला। अभी करंट सिक्स मंथ में क्या क्या चल रहा है, सिक्स मंथ में देखिए मीडियम पी रेशियो थोड़ा सा कम है। इसका मतलब और भी थोड़ा करेक्शन शॉर्ट टाइम में देखने को मिल सकता है। तो कंपनीज के दो पॉइंट्स मुझे बेस्ट लगा। कंपनीज के अगर एनालिसिस के बारे में बात करूँ, कंपनी डेट फ्री कंपनी है और कोई डेटा नहीं है। साथ ही साथ कंपनी के देखिए प्रॉफिट एंड लॉस जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस लगा, कंपनी का सेल्स ग्रोथ लगातार इंक्रीज हुआ। कंपनी देखिए पिछले सालों की तुलना से इस बार अच्छा खासा प्रॉफिट किया, सॉरी सेल्स किया। उसी तरीके से कंपनी एक्सपेंस को भी कम किया और उसी तरीके से कंपनी के प्रॉफिट भी हुआ। तो ओवरऑल कंपनी का जो प्रॉफिट है 223 करोड़ के आसपास, जो पिछले सालों की तुलना से अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिला। और उसी हिसाब से कंपनी के नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो कंपनी नेट प्रॉफिट दिखा है 107 करोड़ के आसपास, जो पिछले बार कितना था 98 करोड़ और पिछले साल में आ, मतलब 2021 में कितना था सिर्फ 80 करोड़। तो इसका मतलब कंपनी का प्रॉफिट रेशियो में कोई भी कम कम होता देखने को नहीं मिला।
उसके साथ साथ कंपनी देखिए सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ भी ठीक है, करंट पीरियड में ठीक ठाक नहीं है, बाकी देखिए ठीक है। कंपनी का रिटर्न ऑफ इक्विटी भी एवरेज लेवल के आसपास है। कंपनी सी के परसेंटेज के हिसाब से भी अच्छा खासा परसेंटेज दिया। अभी कंपनी के बैलेंस शीट के बारे में बात करूँ तो कंपनी का रिजर्व जो है वो लगातार इंक्रीज होता गया और इस बार रिजर्व जो है वो अच्छा खासा लेवल्स में देखा। और साथ ही साथ बोरिंग्स के बारे में बात करूँ तो बोरिंग्स भी ठीक है, मतलब एकदम कम के मतलब कम देखने को मिला। तो इस बार कंपनी अच्छा खासा बोरिंग्स क्यों लिया उसके पीछे कारण भी है। देखिए कंपनी के सी डब्ल्यू I P के बारे में बात करूँ तो कैपिटल वर्किंग इन प्रोसेस, इस प्रोसेस को देखेंगे तो देखेंगे 16 करोड़ के आसपास कंपनी पैसा लगा के रखा, मतलब 16 करोड़ कंपनी का पैसा कुछ वर्किंग में है, प्रोसेसिंग में है। वो 16 करोड़ कहाँ पे दिखेगा, इसके साथ ऐड होता दिखेगा। 584 से 16 करोड़ ऐड होता दिखेगा नेक्स्ट ईयर में। तो कंपनी के कैश फ्लो के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे भी कैश फ्लो कंटिन्यूसली मेंटेन हो रहा है। और कंपनी के इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ, देखिए प्रोमोटर से लेकर F I S, D I S, public, हर कोई इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं। तो कंपनी के हर पैरामीटर ठीक ठाक है। अभी रही बात चार्ट पैटर्न्स का, तो ध्यान दीजिएगा जब कंपनी स्टार्ट हुआ तब तब 2020 में जुलाई मान में कोविड के बाद कंपनी स्टार्ट हुआ, उसके बाद देखिए धमाका कर दिया। उसके बाद देखिए धीरे धीरे करके करेक्शन हुआ। और मैंने आपको मेंशन किया था ये जो लाइफ टाइम लो था इसको अगर ब्रेक करेगा तो एक बड़ा सा फॉल देखने को मिल सकता है। मगर ब्रेक कुछ इस तरीके से होना चाहिए, डायरेक्टली ब्रेक करके कुछ कुछ रिट्रेसमेंट करके यहाँ पे सेल ऑफ होना चाहिए। मतलब इस लेवल को ब्रेक करने के बाद फिर से रिवर्स रिवर्स जाकर इसी रेंज को टेस्ट करेगा, उसके बाद गिरावट हो तो बड़ा सा फॉल देखने को मिल सकता है। मगर यहाँ पे क्या हुआ, उल्टा, इसको टच करने के बाद ऊपर जा रहा है। इसका मतलब ऑपरेटर जो यहाँ से ऊपर लेके गया था वही ऑपरेटर फिर से इसको ऊपर ले, ले जाने के लिए तैयार हो चुके हैं। तो मेरे हिसाब से बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। इस अपॉर्चुनिटी के हिसाब से आपको स्टडी करना चाहिए इस कंपनी के ऊपर, उसके बाद कुछ डिसीजन जरूर लेना। नेक्स्ट जो कंपनी जिसका नाम है FINE ORGANIC. देखिए FINE ORGANIC इस कंपनी का नाम में ही सब कुछ छुपा है, कंपनी का नाम में ही सब कुछ छुपा है क्योंकि कंपनी एक फाइन कंपनी है, ऑब्वियसली फाइन कंपनी है। देखिए कंपनी के जो केमिकल्स से जो जो प्रोडक्ट बनते हैं, खाने पीने का से लेकर प्लास्टिक लेकर कॉस्मेटिक्स, साथ ही साथ जो फैब्रिक्स है, कॉस्मेटिक्स है, जो मतलब पेंट्स है, और तो साथ ही साथ जो वायरिंग्स जो केबल्स है, ये सब कुछ कंपनी के केमिकल से ही बनते हैं। कंपनी देखेंगे तो स्ट्रॉन्ग are N D capacity है कंपनी का, मतलब 25 साइंटिस्ट है इसका, टेक्नीशियन है जो इस आ, काम के ऊपर कंटिन्यूसली काम करते जा रहा है इस प्रोजेक्ट के ऊपर। साथ ही साथ company house design and engineering उसके ऊपर भी कंपनी काम कर रहा है। उसके साथ न्यू प्रोडक्ट कुछ डेवलपमेंट भी किया है, जैसे फीड न्यूट्रिशन फूड्स के ऊपर, साथ ही साथ कॉस्पा के ऊपर मतलब कॉस्मेटिक्स के ऊपर, कोटिंग्स के ऊपर, पॉलीमर्स के ऊपर एंड अदर्स के ऊपर। इसका मतलब कंपनी खुद के बिजनेस को एक्सपेंड करना चाहते हैं, खुद के बिजनेस को धीरे धीरे करके आगे लेके लेके जाना चाहते हैं। और मैं पहले आपको बोल चुका हूँ कंपनी का प्रोडक्ट कहाँ कहाँ पे यूज होता है। आप देखेंगे फूड एडिटिव्स मतलब एडिटिव्स के ऊपर, मतलब फूड बनाने के लिए, साथ ही साथ पॉलीमर्स के लिए, साथ ही साथ देखेंगे तो कोटिंग्स के लिए, और साथ ही साथ कॉस्मेटिक्स और फूड न्यूट्रिशन फॉर जितने सारे एनिमल्स है उसके ऊपर, स्पेशलिटी जो एडिटिव्स है उसके ऊपर भी। तो कंपनी का बिजनेस समझ में आ चुके हैं। कंपनी सबसे ज़्यादा बिजनेस कहाँ पे करते हैं? कंपनी के देखिए टोटल प्रोडक्ट है 470 से भी ज़्यादा, इतना प्रोडक्ट कंपनी करता है। कंपनी में अभी आज आप कहेंगे सर कंपनी इतना अच्छा होने के बाद भी करेक्शन क्यों है? उसका जो मेजर कारण है वो है यूएस और Europe. Company Euro sorry Europe and US इस दोनों कंट्रीज में खुद का प्रोडक्ट बेच रहे हैं। जहाँ पे आज देखा जाए तो रिसेशन के चलते हुए, ग्लोबली मार्केट में क्राइसिस के चलते हुए इस दोनों दोनों कंट्रीज में आज डिमांड कम हो गया इस प्रोडक्ट का। तो डिमांड कम होने के कारण शेयर के ऊपर करेक्शन भी देखने को मिला। उसके साथ साथ चाइना भी यूरोप कंट्रीज में खुद का प्रोडक्ट बेच रहे हैं सस्ते दामों में, डिस्काउंट में, तो उसी के चलते ही इंडियन मार्केट में और भी ज़्यादा प्रेशर बढ़ा। तो कंपनी का टोटल डायरेक्ट कस्टमर कितना है? एट हंड्रेड फिफ्टी प्लस, और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क कितना है? 180 से भी ज़्यादा। साथ ही साथ कंपनी 80 कंट्रीज़ को कवर करते हैं खुद के बिजनेस को, और मतलब 80 कंट्रीज़ में खुद का प्रोडक्ट बेचते हैं, और एंड यूज़र कितना है? 5000 से भी ज़्यादा। तो कंपनी में कुछ खासियत है जो खासियत कंपनी को आगे चल के बहुत बड़ा बना सकते हैं। तो रही बात कंपनी के बिजनेस फाइनेंशियल डिटेल्स के बारे में, मार्केट कैप चौदह हज़ार करोड़ के आसपास है, पी रेशियो कितना है? पच्चीस है, R O C R O देखिए कितना शानदार है, बेस्ट लेवल में है, और पी रेशियो देखिए इंडस्ट्रीज पी रेशियो से भी कम है। फिर भी मैं पी रेशियो को आपको कंपेयर करूँ पाँच साल में तो कंपनी का पी रेशियो कितना है? फोर्टी वन है, और कंपनी का पी रेशियो चल कितना रहा है? ट्वेंटी फाइव। इसका मतलब मीडियम जो पी रेशियो है, मतलब एवरेज जो पी रेशियो है, वो पी रेशियो फिफ्टी परसेंट ऊपर के आसपास देखने को मिला, मतलब ज़्यादा देखने को मिला। तो मेरे हिसाब से खुद का पी रेशियो कम है, इस कंपनी का बेस्ट लेवल में देखने को मिला है। इसका मतलब सस्ते दामों में कंपनी का प्राइस आपको देखने को मिला है। रही बात कंपनी का, देखिए डेप्थ जीरो डेप्थ है, एनुअल इनकम भी अच्छा खासा है। कंपनी में दो पॉइंट्स मुझे अच्छा लगा, वो क्या है? वो है आ, आप देखेंगे तो कंपनी का आ, जो इंटरेस्ट कवरेज है वो बहुत शानदार है। साथ ही साथ कंपनी का आर ओ सी भी तीन साल में ठीक ठाक है, ईबिटा मार्जिन भी ठीक ठाक है। और कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करूँ, देखिए सेल्स लगातार इंक्रीज हुआ, एक्सपेंस को भी कंट्रोल में रखा, उसके बाद कंपनी इस बार हाईएस्ट प्रॉफिट जनरेट किया। कंपनी आज तक की हाईएस्ट प्रॉफिट है 618 करोड़, जो पिछले साल में था सिर्फ 260 करोड़ के आसपास। इसका मतलब दुगना के आसपास कंपनी का, दुगना से भी ज़्यादा कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ चुके हैं। अभी बैलेंस शीट के बारे में बात करूँ, कंपनी का रिजर्व भी बढ़ा, कंपनी का बोरिंग्स भी कम हुआ। कंपनी के हाथ में जो मतलब सी डब्ल्यू I P है, कैपिटल वर्किंग इन प्रोसेस, 40 करोड़ के आसपास कंपनी पैसा बिजनेस में लगा के रखा। जो पैसा बिजनेस का मतलब जो प्रोजेक्ट खत्म होने के बाद वो डायरेक्टली पैसा आपको फिक्स एसेट में दिखेगा। उसके साथ कंपनी का कैश फ्लो के बारे में बात करूँ तो कंटिन्यूसली कैश फ्लो की मेंटेनेंस किया। इन्वेस्टर भी देखिए, प्रोमोटर से लेकर F S D S public हर कोई इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं। तो ओवरऑल बात करूँ इस कंपनी के बारे में तो कंपनी में जब से स्टार्ट हुआ, जब से स्टार्ट हुआ मतलब कंपनी स्टार्ट हुआ तो 2018 में और वो भी सेकेंड जू, जुलाई में। तो उसके बाद देखिए कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस किया। परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ तो ध्यान दीजिएगा, कंपनी का जो परफॉर्मेंस हुआ स्टार्टिंग पीरियड से मैं अगर टॉप लेवल तक देखूँ तो अराउंड अराउंड कंपनी आपको थोड़ा सा और ऊपर जाएगा, चलो कोई बात नहीं, साढ़े सात सौ परसेंट के आसपास रिटर्न दिया। इसका मतलब सेवन टाइम्स कंपनी आपको ऑलमोस्ट रिटर्न दे चुके हैं। देखिए कंपनी फिर से उसी लेवल में आकर री रीबैक कर रहा है जिस लेवल कंपनी के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था। तो कंपनी के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, सॉरी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था, उस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, अभी वही रेजिस्टेंस कंपनी के लिए सपोर्ट बन चुके हैं। तो आप कहेंगे सर कितने दिनों का चार्ट पैटर्न है, तो एक्चुअली ये पर कैंडल वन मंथ का है, क्योंकि लॉन्ग चार्ट पैटर्न आपको दिखाने के लिए इस तरीके से चार्ट पैटर्न मैं आपके साथ यूज़ किया हूँ। तो कोई भी डिसीजन लेने से पहले इस दोनों कंपनी के ऊपर रिसर्च करना। मेरे ओपिनियन के हिसाब से, अगर मेरे ओपिनियन आप पूछेंगे कि सर दोनों कंपनी में कौन सा बेस्ट है, तो मेरे हिसाब से ऑब्वियसली फाइन ऑर्गेनिक बेस्ट है। और दोनों कंपनी ख़राब नहीं है, दोनों कंपनी के परफॉर्मेंस धीरे धीरे करके ग्रोथ हो रहा है और केमिकल सेक्टर का डिमांड फ्यूचर में और भी ज़्यादा बढ़ने वाला है, क्योंकि विदाउट केमिकल में कोई भी कुछ भी प्रोडक्ट नहीं बनेगा। तो केमिकल्स का डिमांड रहेगा, आपको वही केमिकल्स कंपनी के ऊपर रहना है जो फ्यूचरिस्ट फ्यूचरिस्टिक प्रोडक्ट के ऊपर ही काम कर रहे हैं। तो आई होप वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।